आज के वीडियो में metameric segmentation के बारे में बताएंगे, तो पूरी जानकारी के लिए मेरा पूरा वीडियो लास्ट तक देखिए और यदि अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब ना किया हो तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। चलिए शुरू करते हैं। तो metameric segmentation annelida में पाया जाता है। अगर प्रश्न पूछा जाए कभी कि metameric segmentation किस संघ में पाया जाता है या किन जंतुओं में पाया जाता है, तो metameric segmentation annelida जंतुओं में पाया जाता है या annelida संघ में पाया जाता है। और annelida का शाब्दिक अर्थ है खंड युक्त कृमि, यानी सेगमेंटेड वॉर्म, खंडयुक्त कृमि यानी सेगमेंटेड वॉर्म्स, या छल्ला देही भी आप कह सकते हैं। छल्ले जैसी देही होती है तो छल्ला देही भी कहा जाता है। इनका शरीर छल्ले नुमा खंडों का बना होता है, इन्हें मेटामर्स कहते हैं। जो छल्ले नुमा खंड होते हैं उन्हें ही मेटामर्स कहा जाता है। अर्थात annelida एनिमल्स की जो बॉडी होती है वो सेगमेंटेड होती है अथवा छल्ला देही होती है। तो ये जो सेगमेंट होते हैं, ये सेगमेंट बाहर से तो होते ही हैं, अंदर से भी होते हैं। जैसे कोई केचुआ है, मान लीजिए annelida जंतु है ये केचुआ, तो इसके बाहर तो सेगमेंट होते ही हैं, छल्ले होते ही हैं, साथ साथ इसके अंदर भी इंटरनल में भी होते हैं। मतलब एक्सटर्नल और इंटरनल सेगमेंटेड होती है बॉडी, ये एक्सटर्नल और इंटरनल। इस प्रकार से इनका शरीर खंडों अथवा छल्लेनुमा खंडों का बना होता है, जिन्हें मेटामेयर्स कहा जाता है। और इस प्रकार की व्यवस्था को ही metameric segmentation कहा जाता है। ऐसी जो व्यवस्था होती है उसे metameric segmentation कहा जाता है। प्रत्येक मेटामेयर में अंगों या अंग तंत्रों के समान या लगभग समान भाग पाए जाते हैं। यानी हर एक जो मेटामेयर होता है, हर एक जो खंड होता है, उसमें ऑर्गन्स या ऑर्गन सिस्टम के समान या लगभग में समान भाग पाए जाते हैं। जैसे पहला है एक जोड़ी बाह्य उपांग, तो हर एक खंड में पाए जाते हैं। इसी तरह से एक जोड़ी नेफ्रीडिया या उत्सर्जी अंग, फिर इसी प्रकार से एक जोड़ी जनद, एक एक जोड़ी रुधिर वाहिनियां तथा तंत्रिकाएं भी पाई जाती हैं। पेशी तंत्र और पाचन तंत्र अंग भी होते हैं। इसी प्रकार से खंडी भवन में जो विखंडन होता है, मतलब ये विखंडन metameric विखंडन कहलाता है। और इसमें पहला पॉइंट होगा कि शरीर में कुल खंडों की संख्या जीवन पर्यंत बनी रहती है। मान लीजिए कोई खंड युक्त केचुआ है तो उसमें जो कुल खंडों की संख्या है वो जीवन पर्यंत बनी रहेगी, पूरे जीवन भर बनी रहेगी। फिर दूसरा है शरीर के सभी खंड एक साथ बनते हैं, यानी एक ही आयु के होते हैं, एक साथ बनते हैं तो एक ही आयु के होंगे। फिर अगला है ये बाहर से ग्रूव द्वारा तथा भीतर से सेप्टा द्वारा अलग होते हैं। बाहर से जो ग्रूव होती है, खांच जैसी होती है, उसके द्वारा और भीतर से सेप्टा होता है उसके द्वारा अलग होते हैं जो खंड होते हैं।
और metamerism द्वारा शरीर व देह गुहा स्वतंत्र एककों में बढ़ जाती है, यानी हर एक खंड स्वतंत्र रूप से बटा हुआ होता है, जिससे प्रत्येक मेटामेयर की जो पेशियां होती हैं अलग अलग कार्य कर सकती हैं। और इसी कारण एक साथ ही शरीर का एक भाग चौड़ा और दूसरा भाग लंबा हो जाता है। यानी जो metamerism व्यवस्था होती है, इसीलिए जैसे केचुआ चल रहा है तो केचुए में क्या होता है कि एक साथ ही शरीर का एक भाग चौड़ा हो जाता है और दूसरा भाग लंबा हो जाता है जब मिट्टी वगैरह में चलता है, तो इसे ही metamerism व्यवस्था कहा जाता है।